बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करी हूँ क्विक इजी dessert recipe जो कि है mango Lab e shireen की। बहुत ही मज़ेदार ये बनता है और बनाना इसको बहुत ही आसान है। तो वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं इस रेसिपी को। Mango Lab e shireen बनाने के लिए सबसे पहले तो हम जेली तैयार करेंगे। तो मैं यहाँ पे दो तरह की जेली तैयार करी हूँ, जिसके लिए मैंने हस्ब ज़रूरत पैकेट के इंस्ट्रक्शन के मुताबिक पानी को बॉयल करने के लिए रख दिया था। अब जब पानी बॉयल हो चुका है तो दो मैंने यहाँ पर डिश ले ली हैं। तो दो तरह की हम जेली बना रहे हैं। तो इक्वल क्वांटिटी में हम पानी डाल लेंगे। तो, तो मैं यहाँ पे दो फ्लेवर की जेली डाल रही हूँ। तो यहाँ पे ये मेरे पास है मैंगो फ्लेवर की और दूसरी है स्ट्रॉबेरी फ्लेवर की। तो गर्म पानी के अंदर बस जेली के पैकेट को इस तरह से आप शामिल कर दीजिए और अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए। तो यहाँ पे देखें मैंने दोनों जेली को अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। हल होने तक मैंने इसको मिक्स किया है। अब हम इसको सेट होने के लिए रख देंगे। तो क्विक सेट होने का यही तरीका होता है कि आपने जेली को इसी तरह से जमाना होता है। मिक्स करने के बाद इसको कर देते हैं हम साइड में। आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। अब नेक्स्ट स्टेप में मैंने यहाँ पे एक सॉस पैन ले लिया है, जिसमें एक लीटर पानी को बॉयल करने के लिए रख दिया है, जिसमें हम रंगीन सेवइयों को बॉयल करेंगे। ये पास्ता सेवइयाँ होती हैं जो कि रंगीन सेवइयाँ होती हैं, जो कि आपको ईज़िली मिल जाती हैं मार्केट के अंदर। ये एक कप सेवइयाँ हैं जिसको हम बॉयल कर लेंगे जब तक कि ये अच्छी तरीके से गल नहीं जाती। तो तकरीबन हमने इसको दस मिनट के लिए बॉयल करना है लगातार चलाते हुए। तो यहाँ पे देखें हमारी सेवइयाँ बॉयल होने पे हैं। तो देखें कुछ थिकनेस ही आ चुकी है, गल चुकी हैं। इस स्टेज के ऊपर ना हम स्ट्रेनर की मदद से इसको छान लेंगे और छानने के बाद ना इसके ऊपर हम ठंडा ठंडा पानी डालेंगे ताकि ये सेवइयाँ बिल्कुल भी जुड़े नहीं। तो ये कुछ अहम टिप्स होते हैं, ट्रिक्स होते हैं जो कि रेसिपी को परफेक्ट बना देते हैं। तो यहाँ पे सेवइयों को छान लेने के बाद हम इसके ऊपर ठंडा पानी डाल रहे हैं ताकि हमारी सेवइयाँ बिल्कुल भी जुड़े नहीं। तो देखिए मैंने सेवइयों के ऊपर अच्छी तरीके से पानी डाल दिया है और ये देखें बिल्कुल ज़बरदस्ती सेवइयाँ रेडी हो चुकी हैं। इसको कर देते हैं साइड में। नेक्स्ट स्टेप में एक खुली कढ़ाई ले लेंगे, जिसके अंदर हम डालेंगे एक litre full fat cream milk दूध, जो कि उबला हुआ दूध है। इसके अंदर से हम दो लैडल भर के तकरीबन हाफ कप के बराबर दूध निकाल लेंगे। तो देखें आधा कप मैंने दूध निकाल लिया है इसके अंदर से। इसके अंदर हम कस्टर्ड पाउडर का मिक्सचर बनाएंगे। दूध को हल्की आंच पे बॉयल होने देंगे मज़ीद। और यहाँ पे ये जो हमने आधा कप दूध निकाला है इसके अंदर हम डालेंगे तकरीबन five tablespoon vanilla custard powder के। इसको डाल के अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब ये कस्टर्ड का मिक्सचर रेडी हो चुका है, इसको साइड में कर देते हैं। अब मैंने यहाँ पे दूध को स्लाइटली गर्म कर लिया है, जिसमें आधा कप चीनी डाल देंगे। चीनी डालने के बाद इसको अच्छी तरीके से डिज़ोल्व कर लेंगे। अब जब ये चीनी हमारी अच्छे से डिज़ोल्व हो चुकी है तो इसमें हम शामिल करेंगे कस्टर्ड पाउडर का ये मिक्सचर। तो थोड़ा थोड़ा करके हम कस्टर्ड पाउडर के मिक्सचर को डालते जाएंगे और इसको अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए चलाते हुए हमने गाढ़ा करना है।
कस्टर्ड की कंसिस्टेंसी स्लाइटली थिक होती जा रही है तो इस स्टेज के ऊपर हम चूल्हे की आंच को बंद कर देंगे और इसको हम कम्प्लीटली ठंडा कर लेंगे रूम टेम्परेचर पे। तो यहाँ पे कस्टर्ड को मैंने अच्छी तरीके से ठंडा कर लिया है रूम टेम्परेचर के ऊपर। जब ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है, इसमें बिल्कुल भी गर्माई नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल ये ठंडा होना चाहिए। आप चाहें तो इसको फ्रिज में भी रख सकते हैं ठंडा करने के लिए। तो इसमें हम डालेंगे ठंडी ठंडी मैंगो प्यूरी, जो कि मैं पूरी एक कप मैंगो प्यूरी का इस्तेमाल करी हूँ। ये मैंने इसमें शामिल कर दी है। इसको डाल के हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और मिक्स कर लेने के बाद इसको हम कम्प्लीटली ठंडा करने के लिए रख देंगे फ्रिज में। जब ये बिल्कुल ठंडी हो जाएगी ना, तब भी हम इसका आगे का स्टेप करेंगे। अब यहाँ पे मैंने एक बड़ा सा बोल ले लिया है, जिसके अंदर हम ये चिल्ड हुआ हुआ कस्टर्ड का मिक्सचर डाल देंगे और इसको डालने के बाद हम इसके अंदर डालेंगे मज़ीद कुछ चीज़ें। अब इस कस्टर्ड के मिक्सचर में हम डालेंगे टेट्रा पैक थिक क्रीम, जो कि जाएगी 200 हंड्रेड एम एल। ये डाल देंगे हम पूरा एक पैकेट इसके अंदर, जिससे इसमें और थिकनेस आ जाएगी। अब क्रीम डाल लेने के बाद इसको बहुत अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। अब क्रीम डालने के बाद इस मिक्सचर को अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है मैंने। अब इसके अंदर हम शामिल कर देंगे फ्रूट कॉकटेल का ये पूरा एक टिन, जिसका मैंने पानी निकाल लिया था, जिसको मैंने छन्नी की मदद से छान लिया था। इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। ये मैंने शामिल कर दिया है इसके अंदर पूरा एक टिन। अब इसमें हम बॉयल की हुई सेवइयाँ शामिल कर देंगे। तो ये मैंने पूरी सेवइयाँ इसमें शामिल कर दी हैं। अब हम इसमें कटे हुए आम शामिल करेंगे, जिनको मैंने चंक्स में काट लिया था इस तरह से। ये पूरा एक मैं कप डाल रही हूँ भर के। अब इसमें वन फोर्थ कप के करीब कटे हुए बादाम शामिल कर देंगे। वन फोर्थ कप के करीब ही हम इसके अंदर पिस्ते शामिल कर देंगे। और अब हमने जो जेली तैयार की थी, जिसको मैंने जमा लिया था, इसको हम इस तरह से क्यूब्स में कट कर लेंगे और Lab e shireen में शामिल कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने जेली भी इसमें शामिल कर दी है। सभी चीज़ों को डाल के अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और बस हम इसको ठंडा कर लेने के बाद बस डिश आउट कर लेंगे। बहुत ही मज़ेदार ये लगती है, दावतों के लिए परफेक्ट रेसिपी है। तो यहाँ पे देखें सभी चीज़ों को डाल के मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसको डिश आउट कर रही हूँ। तो जैसे चाहें आप इसको डेकोरेट कर सकते हैं। तो ये थी मेरी आज की मज़ेदार सी Lab e shireen की रेसिपी। ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप मेरी इस रेसिपी को और इसका फीडबैक लाजमी शेयर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ। मज़ीद recipes जानने के लिए मेरे चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब। नेक्स्ट रेसिपी वीडियो तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।